Yo what's up YouTube, welcome back to my channel. तो दोस्तों, पिछले वीडियो में मैंने आपको Arduino से Traffic Light बनाना सिखाया था, पर मैंने आपको उसका कोड एक्सप्लेन नहीं कर रहा था। इस वीडियो में मैं उस वीडियो का मतलब उस प्रोजेक्ट का कोड एक्सप्लेन आपको करने जा रहा हूँ। तो बढ़ते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। तो दोस्तों, इस वक्त आ चुके हैं हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। मैं आपको इसमें अब बेसिक बेसिक चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि अभी आपको इस हमने इतने प्रोजेक्ट बना लिए हैं कि आपको इसके pinMode और जो digitalWrite मैं हर वीडियो में आपको बताता हूँ वो समझ आ गया होगा। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा है अपना traffic light tutorial with three LEDs। आप जानते होंगे, आप अगर आपने पिछला वीडियो देखा है उसमें मैंने तीन LEDs का यूज़ करा है, जो कि है रेड, yellow और green. तो यहाँ पे जो हमारा मटेरियल था वो था हमारा एक Red LED चाहिए थी, एक yellow LED, एक green LED, Arduino का Arduino UNO board चाहिए था, Breadboard चाहिए था, और Arduino की data cable और four male to male jumper wires चाहिए थी। और जो मैंने ऐप यूज़ करा था वो था हमारा Arduino IDE PC version. तो अभी हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू में हमने अपनी तीन LEDs को लेट कर दिया है। यहाँ पे मैं शुरू में इंटर लिखा और red is equal to pin number twelve पे हमने रख ली है, और yellow pin number 11 पे, और जो green है वो pin नंबर 10 पे। और अभी हम अपना void loop भी समझ लेते हैं, void मतलब void setup समझ लेते हैं। तो यहाँ पे शुरू में मैंने void setup लिखा है, उसके आगे दो ब्रैकेट्स लगा के करली ब्रैकेट लगा दी है, उसके अंदर मैंने pinMode लिखा है, उसके बाद ब्रैकेट लगा के red लिखा है जो कि हमको आउटपुट देने वाली है। उसके बाद दोबारा से pinMode ब्रैकेट लगा के yellow और कॉमा आउटपुट, उसके बाद फिर pinMode green और आउटपुट। मतलब हमारी तीन LEDs हमको आउटपुट देने वाली हैं। तो मैंने यहाँ पे तीनों में आउटपुट लिख दिया और यहाँ पे तीनों ब्रैकेट के आगे कॉमा लगा दिया है। उसके बाद हमने इस करली ब्रैकेट को क्लोज कर दिया है। उसके बाद बढ़ते हैं अपनी void loop के एक्सप्लेनेशन पे। तो शुरू में मैंने यहाँ पे void loop लिख दिया है और यहाँ पे ब्रैकेट दो ब्रैकेट लगा के क्लोज कर लिया है और यहाँ पे करली ब्रैकेट लगा दिया है। और यहाँ पे तो दोस्तों मैंने यहाँ पे शुरू में digitalWrite लिखा है। हम मैंने आपको हर वीडियो में बताया कि digitalWrite का डब्ल्यू कैपिटल होना चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे शुरू में ब्रैकेट लगा के red और नीचे yellow और नीचे green लिख दिया है। शुरू में हमारी Red LED high होगी, क्योंकि आप जानते होंगे कि शुरू में जब हमारी traffic light ऑन होती है तो सबसे पहले Red LED ऑन होती है, जिस पे हमको रुकना होता है, वो हमारी छः सेकंड के लिए जलने वाली है। उसके बाद अपने नेक्स्ट पैराग्राफ पे बढ़ते हैं। हमने यहाँ पे फिर उसके आगे लिख लिया है, फिर से digitalWrite लिखा है और digitalWrite का डब्ल्यू कैपिटल है और ब्रैकेट लगा के तीनों में red yellow green लिख लिया ऊपर वाले की तरह। और यहाँ पे हमारी yellow LED high होगी, मतलब ऑन होगी। आपने traffic light में जनरली देखा होगा कि हमारी जो Yellow LED है वो रेड के आगे ऑन हो जाती है। रेड रेड जब बंद हो जाती है हमारी LED, उसके बाद Yellow LED ही ऑन होती है। इसको हमने फाइव सेकंड का डिले दिया है। उसके बाद हमने फिर से digitalWrite लिख लिया और डब्ल्यू यहाँ पे कैपिटल रखा है और ब्रैकेट लगा के रेड, yellow और green लिख लिया है। यहाँ पे लास्टली हमारी green LED high होगी जो कि होगी सेवन सेकंड्स के लिए। उसके बाद यहाँ पे मैंने फिर से digitalWrite लिख लिया है और ब्रैकेट लगा के green, yellow और रेड लिख लिया और तीनों इस पर ऑफ होंगी, मतलब ये थोड़े टाइम के लिए ऑफ रहेंगी, जो कि है हमारा पॉइंट टू फाइव सेकेंड। उसके बाद फिर से मैंने ये digitalWrite लिख लिया, ब्रैकेट लगा लिया और green, yellow और रेड लिख लिया। और यहाँ पे हमारी green LED high होगी जो कि है हमारी टू फिफ्टी मतलब यहाँ पे रियल टाइम में पॉइंट टू फाइव सेकेंड के इक्वल है। उसके बाद फिर मैंने digitalWrite लिख लिया है और ब्रैकेट लगा के green, yellow और रेड लिख दिया और यहाँ पे हमारी जो तीनों LED है वो ऑफ होंगी। और यहाँ पे मैंने डिले डाल दिया पॉइंट टू फाइव सेकेंड का। उसके बाद मैंने फिर अपनी green LED को ऑन करा है पॉइंट टू फाइव सेकेंड के लिए, जो कि देखने में अच्छी लगती है। उसके बाद हमने फिर digitalWrite का पैराग्राफ यहाँ पे लिख लिया है तीन LEDs के लिए और यहाँ पे मैंने अपनी इस बार Yellow LED high करी है पॉइंट टू फाइव सेकेंड के लिए। ये मैंने, ये जो मैंने अपने एक्स्ट्रा फोर पैराग्राफ लिखे हैं ये आपको अच्छे से मतलब LED का जो हमारी traffic light है उसको अच्छे से दिखाने के लिए ये वाला किया है, वरना मैं इसके शुरू के तीन पैराग्राफ से ही काम चला सकता था, जो कि हमारे तीन पैराग्राफ थे। पर मैंने एक्स्ट्रा पैराग्राफ लिखे हैं जिससे आपके जो traffic light वाला प्रोजेक्ट है वो अच्छे से दिखे। और इसका जो आ, मैंने यहाँ पे लास्ट में लिखा है कि एक नोट लिखा है मैंने कि ये जो हमारा वन थाउजेंड डिले होता है वो इक्वल होता है वन सेकेंड के, जो कि है हमारी रियल टाइम का जो लाइफ रियल टाइम में जो जो हमारी रियल लाइफ में यहाँ पे टाइम होता है वो वन सेकेंड के इक्वल होता है। तो मतलब यहाँ पे जैसे टू फिफ्टी मैंने डाला है तो वो डिवाइड हो जाएगा वन थाउजेंड से, तो ये आ जाएगा पॉइंट टू फाइव सेकेंड। तो ये हमारा मेन यहाँ पे डिले का सिस्टम है। उसके बाद हमने ब्रैकेट लगा के void loop को क्लोज कर दिया है। तो जैसे अब इस कोड को आप अपलोड करोगे तो आपका प्रोजेक्ट चलना शुरू हो जाएगा। इस वीडियो में आपको अपने प्रोजेक्ट की वर्किंग नहीं दिखाने वाला, क्योंकि मैंने आपको पिछले वीडियो में उसकी वर्किंग दिखा दी थी। अगर आप मेरा पिछला वीडियो देखना चाहते हो तो मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.